दिवाली के दिन भूलकर भी न करें ये काम, मां लक्ष्मी हो जाएंगी क्रोधित। इस वर्ष दिवाली दिवाली दो हज़ार तेईस बारह नवंबर यानी रविवार के दिन पूरे देश भर में धूमधाम से सेलिब्रेट किया जाएगा। दिवाली का त्योहार यानी रोशनी का त्योहार, खुशियों का त्योहार। दीपावली का इंतजार हर किसी को बेसब्री से होता है। दीपावली का त्योहार कार्तिक मास की अमावस्या तिथि को मनाया जाता है। मान्यताओं के अनुसार दीपावली का दिन बहुत शुभ होता है। इस दिन मां लक्ष्मी और गणेश भगवान की पूजा की जाती है। लोग विधि विधान से इनकी पूजा आराधना करते हैं। दिवाली पर नियमानुसार पूजा करने से माता लक्ष्मी प्रसन्न होती है और अपनी कृपा दृष्टि सदा आपके ऊपर बनाए रखती है। घर में सुख समृद्धि आती है, धन दौलत की कमी नहीं होती है। दिवाली पर लोग मां लक्ष्मी को खुश करने के लिए तरह तरह के उपाय आजमाते हैं। दिवाली के दिन कुछ बातों का ध्यान रखना बेहद जरूरी है, वरना मां लक्ष्मी आप पर क्रोधित हो सकती है। हालांकि ये तभी संभव है जब आप दिवाली पूजा के समय कुछ गलतियां करने से बचें। लोग जानकारी के अभाव में दीपावली पूजा के दौरान छोटी मोटी गलतियां कर बैठते हैं, जिससे उन्हें पूजा का उचित फल प्राप्त नहीं होता है। ऐसे में ये जान लेना जरूरी है कि दिवाली पूजा के समय क्या करना चाहिए और क्या नहीं। दिवाली पर ना काटे नाखून। दिवाली के दिन नाखून काटना और दाढ़ी बनाना अशुभ माना गया है। ऐसा करने से मां लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको प्राप्त नहीं होता है। दिवाली के पवित्र त्योहार पर मांस, शराब, धूम्रपान और नशीली वस्तुओं से दूर रहना चाहिए। इस दिन साधारण भोजन करें। घर के सभी सदस्य साथ में करें पूजा। मां लक्ष्मी की आरती घर के सभी सदस्यों को शांति और प्रेम से करनी चाहिए। अगर आपके परिवार के सदस्य मन में द्वेष रखेंगे तो मां लक्ष्मी की कृपा रुक जाती है। लाल रंग का करें इस्तेमाल। दिवाली के दिन लाल रंग का इस्तेमाल करना शुभ माना जाता है। काले और सफेद रंग से दूरी बनाए तो बेहतर रहेगा। भगवान गणेश की न ले ऐसी मूर्ति। गणेश भगवान की पूजा कक्ष में ऐसी मूर्ति न रखें जिसमें वे बैठे हुए हो और उनकी सूंड दाईं तरफ न हो। मूर्ति खरीदते समय ध्यान रखें कि उनकी सूंड से इंग्लिश का एल अल्फाबेट बन रहा हो। पूजा स्थल पर मां लक्ष्मी, भगवान गणेश की मूर्ति का मुख पूर्व दिशा में हो और पूजा करने वाला अपना पीठ उत्तर की तरफ करके बैठे। पूजा में चांदी के सिक्के, कमल का फूल आदि जरूर रखें। इससे घर में खुशियां, सुख समृद्धि, सौभाग्य आता है। उत्तर दिशा की तरफ मुंह करके करे पूजा। दिवाली के दिन घर के सभी सदस्यों को पूजा के दौरान उत्तर की ओर मुंह करके बैठना चाहिए। साथ ही ग्यारह, इक्कीस या इक्यावन से कम दिए कभी न जलाएं। दिए रखना होता है शुभ। दिवाली के दिन पूरी रात एक दिए को जलाए रखें। साथ ही मोमबत्ती की जगह भी दिए ही जलाएं। दिवाली पर दिए जलाना शुभ माना जाता है। पूजा करने के बाद पूजा स्थल को खाली या अंधेरा करके ना छोड़े। यहाँ रात भर दीपक जलता रहे, इसके लिए पर्याप्त मात्रा में दीपक में तेल, घी का इस्तेमाल करें। कोशिश करें कि पूजा के लिए दीपक थोड़े बड़े हों। दिवाली के दिन कोशिश करें कि अपने घर में ही रहें। पूजा करने के बाद कहीं भी ताला लगाकर बाहर ना जाएं। पूजा के समय पूरे घर को रोशनी, दीपक से जगमग कर दें।
किसी भी कोने में अंधेरा ना रहे। घर की सारी खिड़कियों, दरवाजों को खोलकर रखें ताकि लक्ष्मी जी का प्रवेश हो सके। घर बंद करके थोड़ी देर के लिए रिश्तेदारों या पड़ोसियों के यहाँ दिवाली की बधाई देने के लिए जाना भी हो तो घर में लाइट्स जलते रहने दें, अंधेरा ना करें। रात में भी लाइट बंद ना करें। पूजा से पहले घर को कर ले साफ। दिवाली की पूजा से पहले घर को अच्छी तरह से साफ कर लें। ऐसी मान्यता है कि गंदगी वाली जगह पर मां लक्ष्मी वास नहीं करती है। दिवाली के दिन घर में कोई भी पुराना और कबाड़ सामान ना रखें, ये अशुभ होता है। दिवाली के दिन देर तक ना सोते रहें, ऐसा करना अशुभ होता है। इस दिन नाखून काटने, शेविंग करने से भी बचना चाहिए। एक दिन पहले ही ये सभी कार्य कर लें। खराब घड़ी, टूटे बोतल, शीशा, फटे पुराने कपड़े, अन्य कबाड़ के सामान जिन्हें आप सालों से इस्तेमाल नहीं करते हैं, उन्हें दिवाली के दिन घर से जरूर निकाल दें। भगवान विष्णु की आरती करना ना भूलें। दिवाली के लक्ष्मी पूजन में भगवान विष्णु की आरती जरूर करें। भगवान विष्णु की आरती के बिना लक्ष्मी पूजन अधूरा माना जाता है। तेज आवाज में न गाएं आरती। दिवाली पर लक्ष्मी पूजन करते समय तेज आवाज में आरती न गाएं और तालियां तो भूल कर भी न बजाएं। शास्त्रों के अनुसार मां लक्ष्मी को शोर से घृणा होती है। मूर्तियों को रखे क्रम अनुसार। दिवाली की पूजा के वक्त भगवान की मूर्तियों को क्रम से रखें। बाएं से दाएं भगवान गणेश, लक्ष्मी जी, भगवान विष्णु, मां सरस्वती और मां काली की मूर्तियां रखें। इसके बाद लक्ष्मण जी, श्रीराम और मां सीता की मूर्ति रखें। दिवाली में पूजा करते समय ना तो जोर से ताली बजाएं और ना ही ऊंची आवाज में आरती गाएं। मान्यता है कि लक्ष्मी मां को अधिक शोर शराबा पसंद नहीं है, इससे वे रुष्ट हो सकती हैं। विष्णु जी के बिना लक्ष्मी मां की पूजा अधूरी मानी जाती है। ऐसे में उनकी पूजा अकेले ना करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें और bhakti veda चैनल पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मां लक्ष्मी की कृपा सभी bhakti veda के दर्शकों पर बनी रहे।